हर हर महादेव, नमः चंडिकायै। दुर्गा जी के आगमन और प्रस्थान का जो विचार है, शशि सूर्ये गजारूढ़ा शनि भौमे तुरंगमे गुरु शुक्रे च दोलायाम बुधे नौका प्रकीर्तिता। इसका फल क्या होता है? गजे च जलदा देवी छत्रभंग तुरंगमे नौकायाम सर्वसिद्धिस्यात् दोलायाम मरणम ध्रुवम। रविवार और सोमवार को देवी का आगमन होता है या नवरात्र शुरू होते हैं। वाहन हाथी होता है तो जल की वृष्टि कराने वाला होता है, बरसात खूब होती है। शनिवार और मंगलवार को यदि आगमन होता है तो राजा और सरकार को पद से भी हटना पड़ सकता है, ऐसे ऐसी संभावनाएं बन जाती हैं। गुरुवार और शुक्रवार को आगमन होता है तो क्या होता है? इस बार गुरुवार को ही आगमन हो रहा है तो इसका फल क्या है आप देखिए। गुरुवार के दिन जब आगमन होता है तो डोली में या खटोला डोला ऐसा बोलते हैं उसको, तो उसमें आगमन होता है तो जन हानि होती है, रक्तपात होना भी बताते हैं, ऐसी संभावना होती है, खून खराबा, हत्याएं बढ़ जाना, प्राणियों में भेदभाव होना, लड़ाइयाँ झगड़े बढ़ जाना, रक्तपात हो जाना, खून खराबा बढ़ जाना, ऐसा हो जाता है। तो सतर्क भी रहें, तो इसका ये फल है। बुधवार को आगमन हो तो देवी नौका यानी नाव पर आती है, तो तब जब नौका पर आती है, नाव पर आती है देवी, तो भक्तों को सभी सिद्धियां प्राप्त हो जाती है, मनोकामनाएं उसमें देवी पूर्ण करती हैं। अब देवी के प्रस्थान पर चर्चा करते हैं कि देवी किस दिन जाती है। विजयादशमी के दिन के वार से ही गणना करनी चाहिए। शशि सूर्य दिने यदि सा विजया महिषा गमने रुज शोक करा, शनि भौम दिने यदि सा विजया चरणायुधया न करी विकला, बुध शुक्र यदि सा विजया गजवाहन गा शुभ वृष्टि करा, सुरराज गुरो यदि सा विजया नरवाहन गा शुभ सौख्य करा। विजयादशमी यदि रविवार और सोमवार को हो तो दुर्गा माँ का प्रस्थान भैंसे पर होता है, जो शोक प्रदान करने वाला होता है। यदि शनिवार और मंगलवार को विजयादशमी हो तो मुर्गे के वाहन पर जाती है, तब जनता तबाही बर्बादी ऐसा होता है, विप्लव मचता है। यदि बुध और शुक्रवार को गमन करती है देवी, प्रस्थान करती है दशहरे को, तो हाथी पर जाती है, तब माँ शुभ वृष्टि करती है, यानी अच्छी बरसातें होती है ठीक ठाक। गुरुवार को विजयादशमी हो तो मनुष्य की सवारी होती है, जो जिसमें सुख शांति भी प्राप्त होती है। तो आप विचार कीजिएगा। इस प्रकार से मैंने आप सभी को बताया है और मैं प्रमाण भी डाल दूंगा आपके, आप आराम से समझे और सुने भी, पुण्य करते रहें, धार्मिक कार्य करते रहें। हर हर महादेव।